नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एक किलो वोट लोड चलाने के लिए या एक किलो वोट का सोलर सिस्टम तैयार करने के लिए सबसे कम कीमत का सबसे बढ़िया solar inverter कौन सा रहेगा। यहाँ पे हम आपको तीन से चार inverter पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी वाले बताएंगे, जो कि बजट फ्रेंडली inverter हैं, जो कि आपके एक किलो वोट सोलर सिस्टम तैयार करने में काफ़ी बजट में आपकी मदद करेंगे, यानी कम बजट में ही आपका सिस्टम तैयार हो सकता है। लेकिन अगर आपको बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आपको एक एमपीपीटी solar inverter बताया जाएगा, जो कि थोड़ा सा कॉस्टली पड़ेगा, लेकिन वो सबसे बेस्ट क्लास का एक किलो वोट का solar inverter है। उस इन्वर्टर की मदद से आप एक पूरा एक किलो वोट का सोलर सिस्टम और बढ़िया सोलर सिस्टम तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे Eastman कंपनी का साढ़े चौदह सौ VA का ये solar inverter है। साढ़े चौदह सौ VA तक का लोड चला सकते हैं, यानी कि एक किलो वोट से थोड़ा सा ज़्यादा लोड चला सकते हैं और बारह सौ वोट तक के पैनल लगा सकते हैं। और solar charge controller current rating की बात करें तो ये 20 एम्पियर करंट रेटिंग के साथ में आता है और इसकी वी ओ सी रेंज है 45 वोल्ट। तो इस पर आप 24 वोल्ट के पैनल पैरेलली कनेक्ट कर सकते हैं। और ये डबल बैटरी का इन्वर्टर है तो आपको इसके ऊपर दो बैटरियां लगानी पड़ेगी। तो अगर आपका बजट सात से आठ हज़ार रुपये है तो ये इन्वर्टर आप खरीद सकते हैं, जिस पर आप एक किलो वोट तक का लोड भी चला सकते हैं और एक किलो वोट से ज़्यादा सोलर पैनल लगा सकते हैं। इस इन्वर्टर के बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया जाएगा, जहां से आप हमारी वेबसाइट पर जाकर इसके बारे में पूरी जानकारी पढ़ सकते हैं। और ये प्योर साइन वेव inverter है और इसकी आपको दो साल तक की वारंटी भी मिलती है। और इस इन्वर्टर को आप बिना सोलर पैनल के भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नॉर्मल इन्वर्टर की तरह यूज़ कर सकते हैं। बाद में अगर आप सोलर पैनल लगाकर इसका उपयोग करना चाहते हैं तो बाद में सोलर पैनल भी लगाकर इसका उपयोग कर सकते हैं। और इसमें आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिलते हैं, जिसके बारे में आप हमारी वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हैं। हमारा अगला मॉडल है UTL Heliac 1650, जो कि 1500 VA लोड कैपेसिटी के साथ में आता है और डबल बैटरी का ये इन्वर्टर है, तो दो बैटरियां इसके ऊपर लगानी पड़ेगी और इसके ऊपर आप 1260 वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। तो इसकी जो कैपेसिटी है वो Eastman वाले से थोड़ी सी ज़्यादा है और इसका जो प्राइस है वो Eastman वाले से थोड़ा सा कम है। ये आपको सात हज़ार से कम प्राइस में ही मिल जाएगा और इसके ऊपर आप पैनल भी थोड़े ज़्यादा लगा सकते हैं और लोड भी थोड़ा ज़्यादा चला सकते हैं। लेकिन इसके अंदर आपको वो कंट्रोलर नहीं मिलता, यानी कि इसके अंदर आपको डीएसपी बेस्ड कंट्रोलर नहीं मिलता जो कि आपको Eastman कंपनी वाले में मिलता है। लेकिन लोड की बात करें तो लोड आप इसके ऊपर ज़्यादा चला सकते हैं Eastman वाले से। और अगर इस इन्वर्टर के बारे में और ज़्यादा डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हैं। यहाँ पे तीसरा इन्वर्टर है एप्रो कंपनी का एच सत्रह सौ और ये भी पीडब्ल्यूएम टाइप का ही इन्वर्टर है, जिसके ऊपर आप साढ़े चौदह सौ VA तक का लोड चला सकते हैं और आठ सौ वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जो इसकी पैनल की कैपेसिटी है वो थोड़ी सी कम है, लेकिन जो लोड की कैपेसिटी है वो वही है जो आपको दूसरे इन्वर्टर में मिलती है।
और इसकी खास बात यह है कि ये सिंगल बैटरी का इन्वर्टर है, तो जिसका बजट दो बैटरी खरीदने का नहीं है या कम है, वो सिंगल बैटरी के सिस्टम से भी एक किलो वोट का लोड चला सकता है। इसीलिए हमने इस लिस्ट में इस इन्वर्टर को लिया है। तो जिसका बजट कम है वो इस इन्वर्टर को खरीद सकता है, क्योंकि अगर हम बैटरी की कॉस्ट की बात करें तो अगर एक बैटरी की कॉस्ट लगाएं तो लगभग बारह हज़ार रुपये में आपको मिलती है। तो बारह हज़ार रुपये तक की कॉस्ट आप टोटल सिस्टम के ऊपर बचा सकते हैं। और ये इन्वर्टर भी आपको लगभग सात हज़ार रुपये की रेंज में मिल जाता है। तो अगर आप इससे अपना एक किलो वोट का सिस्टम तैयार करना चाहते हैं तो इससे भी आप कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट है स्मार्टन कंपनी का बूम 2000 मॉडल, जिसके ऊपर आप लगभग दो के वी तक का लोड चला सकते हैं और 1500 वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। और ये भी डबल बैटरी का ही सिस्टम है, तो इसके लिए भी आपको दो बैटरियां लगानी पड़ती है। और ये इन्वर्टर भी आपको सात हज़ार रुपये की रेंज में मिल जाता है, जिसके ऊपर आप एक किलो वोट का लोड भी चला सकते हैं और डेढ़ किलो वोट तक के सोलर पैनल लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने आपको चार अलग-अलग कंपनियों के इन्वर्टर बताए हैं, ताकि आप जिस भी कंपनी का खरीदना चाहें, जो भी कंपनी आपको इनमें से पसंद हो वही खरीद पाएँ और अपना एक किलो वोट का जो सोलर सिस्टम है वो तैयार कर पाएँ। नेक्स्ट है हमारा लुमिनस कंपनी का M P P T solar inverter, जो कि आपको मिलेगा लगभग पच्चीस हज़ार रुपये की रेंज में। हालांकि प्राइस के मामले में काफ़ी कॉस्टली है, लेकिन उसके अंदर आपको काफ़ी फीचर मिलते हैं और M P P T solar inverter होने के कारण ये थोड़ा सा कॉस्टली है। हालांकि मार्केट में आपको और भी कई solar inverter मिल जाते हैं जो कि इससे सस्ते होंगे, लेकिन ये जो solar inverter हैं ये अपनी क्लास का best solar inverter है। तो अगर आपका बजट अच्छा है तो बिल्कुल आप लुमिनस कंपनी वाला भी खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपका बजट अच्छा नहीं है, आप पैसे ज़्यादा नहीं लगा सकते इस सिस्टम पर, तो आपको जो पहले चार इन्वर्टर बताए गए हैं उनमें से कोई भी एक खरीद सकते हैं, जिनमें से एप्रो कंपनी वाला सिंगल बैटरी का ही है, जो कि आपकी और भी काफ़ी पैसे की बचत कर सकता है। तो इसके बारे में अगर अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।